Hello friends, welcome to tech by RP India YouTube channel. दोस्तों, अगर आपका e shram card बन चुका है तो आपके मोबाइल नंबर पे इस तरह का मैसेज आया होगा। अगर मैसेज नहीं आया है तो आपके मोबाइल नंबर पे ये मैसेज आने वाला है। दोस्तों, ये मैसेज किस लिए आ रहा है? ये मैसेज आ रहा है आपके e shram card में अपना address update करना होगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप अपने e shram card पे अपना address किस तरह से अपडेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करें उससे पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पे पहली बार आए हैं या फिर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे कि मेरी आने वाली वीडियोस आप सबसे पहले देख सको। तो दोस्तों, चलिए शुरू करते हैं। तो सिंपली दोस्तों, सबसे पहले आपको अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको सर्च बार में टाइप करना है e shram card, ये डाल के आपको सर्च कर लेना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे तो यहाँ पे देखिए जो सेकंड नंबर पे यहाँ पे सेल्फ रजिस्ट्रेशन वाला यहाँ पे लिंक दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक करके ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। दोस्तों, यहाँ पे आपको सेल्फ रजिस्ट्रेशन नहीं करना है, यहाँ पे आपको सिंपली थ्री लाइन पे क्लिक करना होगा। जैसे ही आप थ्री लाइन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऑलरेडी रजिस्टर्ड, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे अपडेट प्रोफाइल का ऑप्शन मिलेगा, फिर यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे दोस्तों यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड डाल के आपको सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी कोड जाएगा, उस यहाँ पे ओटीपी कोड को कॉपी करके आपको पेस्ट कर देना है। उसके बाद यहाँ पे सबमिट बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। दोस्तों, यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है। आधार नंबर डाल के यहाँ पे आपको ओटीपी और वाले पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आधार नंबर डालने के बाद उसके बाद यहाँ पे आपको ओटीपी वाले पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद ये कैप्चा कोड डाल के आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप कैप्चा कोड डाल के सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। दोस्तों, यहाँ पे अपना फिर से आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी कोड जाएगा, उस ओटीपी कोड के यहाँ पे आपको डालना होगा। ओटीपी कोड डाल के आपको यहाँ पे वैलिडेट बटन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप वैलिडेट बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा। दोस्तों, यहाँ पे आपको उसके बाद दोस्तों यहाँ पे I agree पे टिक मार्क कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको update e K Y C information पे क्लिक कर लेना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने आ जाएगा अपडेट प्रोफाइल, तो इस पे आपको अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप अपडेट प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पे आ जाएगा address, address पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे आपको एस पे क्लिक कर लेना है।
तो दोस्तों यहाँ पे आपका जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो इस आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस आएगा। दोस्तों यहाँ पे रेसिडेंशियल डिटेल्स आपका ओपन होके आ जाएगा। दोस्तों यहाँ पे रेसिडेंशियल डिटेल्स में आपको सेम एड्रेस यहाँ पे दोनों मिलेगा। तो यहाँ पे आपका परमानेंट एड्रेस और जो है करंट एड्रेस सेम अगर है तो आपको चेंज करना होगा। अगर आप परमानेंट एड्रेस जो भी है उसे आपका परमानेंट ही रहने दीजिए। अभी आप जहाँ पे हैं जिस लोकेशन पे वहाँ का एड्रेस आपको यहाँ पे डाल के अपडेट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं चलिए अभी फ़िलहाल मैं यहीं पे हूँ, इसलिए मैं यही एड्रेस रहने, रहने देता हूँ। अगर आपका कहीं और पे एड्रेस है तो उसे यहाँ पे आप अपडेट कर लीजिए। अगर आपका करंट एड्रेस अगर आप जैसे मान लीजिए आपका यूपी में घर है और अभी आप दिल्ली में है तो वहाँ का आपको दिल्ली का एड्रेस यहाँ पे अपडेट कर लीजिए, तभी आपके जो भी है e-shram card में पैसा आएगा अकाउंट में, नहीं तो फिर अकाउंट में पैसा नहीं आएगा। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे अपना एड्रेस अपडेट कर लेंगे उसके बाद आपको यहाँ पे अपडेट बटन पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप अपडेट बटन पर क्लिक तो आपका एड्रेस अपडेट हो जाएगा। दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। प्लीज़ वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Okay, bye bye, take care.